हेलो एवरीवन, मैं अंकुर बबेले आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Magnet Brains Hindi पर। Magnet Brains Hindi एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पर आपको मिलता है कक्षा सातवीं से लेकर कक्षा बारहवीं तक का संपूर्ण पाठ्यक्रम बिल्कुल निःशुल्क में। किसी प्रकार का कोई पेमेंट आपको यहां नहीं करना है, कोई सब्सक्रिप्शन परचेज नहीं करना है, सभी वीडियोस आपको मिलते हैं बिल्कुल निःशुल्क, वो भी क्वालिटी कंटेंट और क्वालिटी टीचर्स के साथ। तो बात करते हैं कि इस Video के अंदर हम क्या पढ़ने वाले हैं। इस Video का टॉपिक होगा भू दान ग्रामदान। ये टॉपिक है कक्षा दसवीं के भूगोल के Chapter नंबर चार का। Chapter नंबर चार का नाम है कृषि। तो कृषि के अंतर्गत हम भू दान ग्रामदान को यहां पर पढ़ने वाले हैं। तो देखते हैं भू दान ग्रामदान क्या है। तो एक आ, महान व्यक्ति हुए हैं भारत के, जिनको आप विनोबा भावे कहते हैं। ये प्रेरणा थे इसने, इसके है ना, इनने सूत्रपात किया था। तो गांधी जी ने विनोबा भावे, जिन्होंने उनके सत्याग्रह में सबसे निष्ठावान सत्याग्रही की तरह भाग लिया था, को अपना आध्यात्मिक उत्तराधिकारी घोषित किया था। गांधी जी ने दो प्रकार के उत्तराधिकारी घोषित किए थे। राजनीतिक उत्तराधिकारी बनाया था उन्होंने नेहरू जी को, और आध्यात्मिक उत्तराधिकारी उन्होंने बनाया था किसको, विनोबा भावे को। तो विनोबा भावे जो है, एक क्वेश्चन आपसे बन सकता है यहाँ पर कि गांधी जी का आध्यात्मिक उत्तराधिकारी कौन था, तो विनोबा भावे थे। आध्यात्मिक आध्यात्मिक उत्तराधिकारी बनाया और उनकी गांधी जी के ग्राम स्वराज अवधारणा में भी गहरी आस्था थी। गांधी जी का जो कॉन्सेप्ट था ना, ग्राम स्वराज की अवधारणा जो थी या जो जो उनका कॉन्सेप्ट था, उसमें भी विनोबा भावे जी का बहुत आ, मतलब उनकी गहरी आस्था रहा करती थी। गांधी जी की शहादत के बाद उनके संदेश को लोगों तक पहुंचाने के लिए विनोबा भावे ने लगभग पूरे देश की पदयात्रा की, पैदल चले, अलग अलग जगह गए, अलग अलग जगह बताया। ये जा रहे हैं पदयात्रा में, उनने गांधी जी का जो संदेश है वो जगह जगह पहुंचाया। एक बार जब वे आंध्र प्रदेश के एक गांव में, कौन सा गांव है, पोचमपल्ली में बोल रहे थे, तो कुछ भूमिहीन गरीब ग्रामीणों ने उनसे अपने आर्थिक भरण पोषण के बारे में कुछ भूमि मांगी कि हमारे पास कुछ भूमि आप दे दो, हमारा भरण पोषण नहीं हो पा रहा है, ऐसी उन्होंने डिमांड करी। तो विनोबा भावे ने उनसे तुरंत कोई वायदा तो नहीं किया, परंतु उनको आश्वासन दिया कि यदि वे सहकारी खेती करें तो वे भारत सरकार से बात करके उनके लिए जमीन मुहैया करवाएंगे। सहकारी खेती क्या है, जिसमें एक बड़ा खेत बना दिया जाएगा, सब पे खेत लेकर और उस पर सभी लोग काम करेंगे। काम करने के बाद जो भी पैदावार आएगी, जो भी फायदा होगा, वो सब में बराबर बराबर बांट दिया जाएगा उनके काम के अनुपात के हिसाब से। तो उन्होंने बोला कि हम ऐसा यहां पर कर सकते हैं कि आपको सहकारी खेती के बारे में बोल सकते हैं कि अगर आप काम करें तो भारत सरकार से बात कर सकता हूं। अचानक श्री रामचंद्र रेड्डी उठ खड़े हुए और उन्होंने अस्सी भूमिहीन ग्रामीणों को अस्सी एकड़ भूमि बांटने की पेशकश की, और इसे ही क्या कहा गया, भू दान के नाम से जाना गया। तो किसने, रामचर रामचंद्र रेड्डी ने खड़े होकर कहा कि भाई हम सबको जो भी भूमिहीन है उनको जमीन देते हैं। तो अस्सी एकड़ जमीन उन्होंने अस्सी भूमिहीन परिवारों को दी है ना, उनको बांटने की पेशकश कर दी। इसको भू दान कहते हैं, क्योंकि भू मतलब भूमि, दान मतलब दान में दे दी, तो भू दान यहां पर दे दी। बाद में विनोबा भावे ने यात्राएं की और अपना यह विचार पूरे भारत में फैलाया। तो इसको ही क्या कहा जाता है, भूदान कहा जाता है ना। तो ये बात समझ में आई कि भूदान क्या हो गया, तो भूदान वाली बात जो हो गई जिसमें जमीन का दान किया गया उसको यहाँ पर भूदान के बारे में बात की। तो ऐसे ही आपको कई सारे ग्राम भी दान में देखने को मिलेंगे, गांव के गांव लोगों ने दान कर दिए कि भाई ठीक है सब में बांट दिए, तो भूदान ग्रामदान का कॉन्सेप्ट यहाँ पर आया। कुछ जमींदारों ने तो अनेक गांवों के मालिक थे, जो जमींदार चूंकि बहुत बड़े बड़ी जागीरों के मालिक थे, कई गांवों के मालिक थे, तो भूमिहीनों को पूरा गांव देने की पेशकश कर दी। इसे क्या कहा गया, ग्रामदान। तो दोनों कॉन्सेप्ट पता चल गए कि भूदान का मतलब क्या हो गया, भूमिदान का मतलब, और ग्रामदान का मतलब क्या हो गया, ग्रामदान का मतलब हो गया यहाँ पर कि भाई भूमिहीन क्या हो गए, और आ, मतलब भूमिहीनों को भूमि देने की जो कोशिश की गई, सबसे पहली बार 80 एकड़ जमीन 80 भूमिहीनों को दे दी गई, तो वो भूदान का कॉन्सेप्ट आ गया। फिर जमींदारों ने गांव के गांव भूमिहीनों को दान कर दिए, तो ग्राम दान का कॉन्सेप्ट यहां पर आ गया। परंतु कुछ जमींदारों ने तो भूमि सीमा कानून से बचने के लिए अपनी भूमि का एक हिस्सा ही दान किया। मतलब चूंकि एक कानून आ गया था, भूमि सीमा कानून क्या है यहां पर एक आया ना, कौन सा, भूमि सीमा कानून। इसमें क्या है कि एक व्यक्ति के पास या एक परिवार के पास, है ना, एक परिवार के पास इतनी जमीन हो सकती है, एक सीमा निर्धारित कर दी, किसकी, जमीन की सीमा निर्धारित कर दी कि भाई इतनी सीमा यहां पर होनी चाहिए। जैसे क्या है, जमीन की सीमा का मतलब क्या हो गया, मान लीजिए कि एक परिवार के पास 50 एकड़ से ज्यादा की जमीन नहीं हो सकती है ना, एक परिवार के पास 50 एकड़ से ज्यादा की जमीन नहीं हो सकती। अलग अलग राज्यों में अलग अलग कहीं पर प्रति व्यक्ति का कॉन्सेप्ट चलता है कि एक व्यक्ति के नाम पर सिंचित 12 एकड़ से ज्यादा नहीं, असिंचित 18 एकड़ से। हमने एक मोटा आपको समझाने के लिए 50 एकड़ लिया। अब मान लीजिए कि आपके पास जमीन आपके परिवार के पास है 200 एकड़, क्या करें तो आपने 50 एकड़ बचा ली और बाकी की 150 एकड़ जाने दी, या किसी परिवार के पास 70 एकड़ या किसी परिवार के पास 55 एकड़, तो क्या कर रहे थे कि इससे ऊपर की 50 एकड़ के बाद जो बच रही थी उसको दान कर रहे थे, सबको दान नहीं किया, मतलब 20 एकड़ दान कर दी, पचास पांच एकड़ दान कर दी। ये कॉन्सेप्ट वो लोग यहां पर अपना रहे थे ताकि हम जो भूमि सीमा कानून है उससे बच सके। विनोबा भावे द्वारा शुरू किए गए इस भूदान ग्रामदान आंदोलन को रक्तहीन क्रांति का नाम भी दिया गया है। तो चूंकि अगर आपसे कभी पूछे कि रक्तहीन क्रांति क्या है, तो भूदान ग्रामदान आंदोलन जो है वही रक्तहीन क्रांति भी है। इसकी शुरुआत किसने की, आचार्य विनोबा भावे के द्वारा की जाती है। तो हमने यहाँ पर भूदान ग्रामदान के बारे में देखा क्या है, भूदान कैसे आया, ग्रामदान कैसे आया, ये बात हमने यहाँ पर की। मैग्नेट ब्रेन्स ने आपकी सुविधा के लिए अपनी एक वेबसाइट बनाई है, magnet brains dot com. Website का उपयोग करने के लिए सर्च बार में टाइप करेंगे W W W dot magnet brains dot com और जैसे ही आप ये टाइप करते हैं आप क्या पहुंच जाएंगे, आप भाई आप हमारी वेबसाइट के पेज पर पहुंच जाएंगे। यहां से आप कोर्सेज से कोई एक कोर्स चुन लें और उसके बाद फिर आपको ये क्लास चुनना है, जैसे क्लास ट्वेल्थ है, इलेवेंथ है, 10th है। आप 10th के तो आपने 10th पर क्लिक किया। जैसे ही क्लिक करेंगे सारे टीचर्स आपके सामने होंगे, जो सब्जेक्ट आपको पढ़ना है पढ़ सकते हैं।
मान लीजिए कि आप भूगोल पढ़ना चाहते हैं तो यहाँ पर भूगोल में आप वॉच नाउ पर क्लिक करेंगे। क्या होगा कि भूगोल का चैप्टर वाइज प्लेलिस्ट, मतलब जो आपका चैप्टर है उनकी प्लेलिस्ट आपके सामने, जो चैप्टर देखना है उस पर क्लिक करें, उसके सारे टॉपिक खुल जाएंगे। जो टॉपिक देखना है उसका वीडियो आप देख सकते हैं। कुछ इस तरीके से वीडियो आपको मिलेगा, जैसे परिचय का वीडियो चल रहा है, फिर परिचय के बाद अगले टॉपिक पर जाना है आपको, तो आप क्या करेंगे, नेक्स्ट वीडियो के बटन का उपयोग करेंगे, अगले टॉपिक पर पहुंच जाएंगे। इससे क्या होगा कि आपकी समय की बचत होगी, आप समय बचेगा और आप बहुत देर तक पढ़ पाएंगे। Magnet Brains Hindi Hindi माध्यम के विद्यार्थियों के लिए कक्षा सातवीं से लेकर बारहवीं तक का संपूर्ण पाठ्यक्रम है ना, पूरा सिलेबस एनसीईआरटी सीबीएसई के अकॉर्डिंग और अलग अलग स्टेट बोर्ड के अकॉर्डिंग बिल्कुल निःशुल्क में उपलब्ध करा रहा है। ये वीडियो कैसे प्राप्त करेंगे, तो प्राप्त करने के लिए आपको Magnet Brains Hindi को सब्सक्राइब करना है। जो भी वीडियो आते हैं, जो भी आप देखते हैं, उनको लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। कमेंट सेक्शन में जाकर अपने डाउट भी पूछ सकते हैं और आप हमें भी बता सकते हैं कि आपको वीडियो कैसे लग रहे हैं। धन्यवाद।